वोटों से congress जीत होगी। तो इस बार वाराणसी में congress की ओर से congress जन, जनता।
और Mandla की भी अगर बात करें तो congress ने दो विधानसभा सीटों की सूची जारी की है। निवास विधानसभा क्षेत्र के वर्तमान विधायक Dr. Ashok Marskole की सीट बदल दी गई, Mandla विधानसभा क्षेत्र का प्रत्याशी बनाया गया है। निवास विधानसभा क्षेत्र से नए प्रत्याशी चैन सिंह बरकड़े को आप चुनावी मैदान में अब देखेंगे। चैन सिंह बरकड़े निवास नगर परिषद के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं।
टिकट मिलने के बाद Dr. Ashok Marskole के बंगले में बड़ी संख्या में कार्यकर्ता पहुंच गए और जमकर आतिशबाजी हुई। उसकी तस्वीर आपको दिखा रही है। काफी ज्यादा खुश नजर आ रहे हैं यहाँ पर समर्थक भी और ये अपनी खुशी का इजहार भी करते हुए नजर आए।
सभी ने जो यहाँ के लिए, चाहे वो बेरोजगारी की बात हो, बेसिक Mandla के डेवलपमेंट की बात हो, यहाँ के अच्छी शिक्षा, अच्छा स्वास्थ्य और बेसिक जो स्ट्रक्चरल डेवलपमेंट है, Mandla ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट माना जाता है, लेकिन हमारा ट्राइबल के अलावा यहाँ पर पचास परसेंट से ज़्यादा सामान्य वर्ग है। उनकी अपनी उम्मीदें हैं, उनका अपना, चाहे बिजनेस क्लास हो, चाहे नौकरी पेशा हो, चाहे युवा हो, हमको एक ऐसा एक मॉडल बनाना पड़ेगा कि सब समाज के लिए हम एक अच्छा प्रतिनिधित्व दें और बेसिक बेसिक चीज़ों को प्राइमरी लेवल पे आ, सब चीज़ें हम Mandla को दें, ताकि हम एक अच्छा विकसित जिला की तरफ।
शाजापुर की शुजालपुर विधानसभा से रामवीर सिंह सिकरवार को पार्टी ने एक बार फिर अपना प्रत्याशी बनाया है। रामवीर सिंह सिकरवार का टिकट फाइनल होते ही उनके निवास पर समर्थकों का जमावड़ा लग गया। तस्वीरों में आप देख रहे हैं, आधी रात होने के बावजूद रामवीर सिंह सिकरवार के समर्थकों ने जमकर आतिशबाजी की और मिठाइयां बांटी हैं।
दूसरी सूची जारी की और शुजालपुर विधानसभा से रामवीर सिकरवार को प्रत्याशी बनाया है। रामवीर सिकरवार के निवास पर आप देख सकते हैं कार्यकर्ताओं में जश्न का माहौल है। हालांकि रामवीर सिकरवार जो है वो यहाँ पर फिलहाल दिल्ली में मौजूद है, लेकिन उनके कार्यकर्ता और उनके परिजन बेहद उत्साहित है और टिकट मिलने के बाद जश्न का माहौल है। आधी रात को जिस तरीके से congress की सूची आई है उसके बाद किस तरीके के नजारे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। सुनील अंतिका, न्यूज़ एटीन मध्य प्रदेश, शाजापुर।
तो लगातार हमारे साथ हमारे रिपोर्टर्स जुड़े हुए हैं अलग अलग जगहों से। आप तस्वीर भी देख रहे हैं किस तरीके से जश्न का माहौल और खुशी समर्थकों में नजर आई। अशरफ हमारे साथ जुड़े हैं, शैलेंद्र हमारे साथ जुड़े हैं, सुशील भी हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। लेकिन शैलेंद्र शैलेंद्र बात अगर करें खुशी की तो यहाँ पर उम्मीदवारों ने इस तरीके से तैयारी कर रखी थी मानो कि उन्हें पहले से ही पता था कि उनके नाम तो लिस्ट में जरूर आएंगे। कुछ उम्मीदवार जिनकी खुशी हम देख रहे हैं।
हाँ, देखिए, बिल्कुल ये बात बड़ी ही साफ थी क्योंकि congress के सीनियर लीडर्स ये कह चुके थे कि हमें जिन्हें चुनाव लड़ाना है हम उनको बता चुके हैं, उनको इशारा कर चुके हैं और हमारी पूरी तैयारी है। और करीब ये बात एक महीने से आ रही थी। ये जरूर है कि उसमें से कुछ टिकट कटे भी हैं, लेकिन ये देखा जाए तो कहीं ना कहीं कमलनाथ पहले ही कुछ उम्मीदवारों को ये बता चुके थे कि उनका नाम सूची में आएगा, आप अपने क्षेत्र में तैयारी करो और हम जब भी सूची जारी करेंगे आपका नाम तय है और रहेगा उसमें। तो इस हिसाब से ही congress के जो ये प्रत्याशी है तैयारी में थे या पहले से जनसंपर्क कर रहे थे और इसी कारण कोई ऐसा चौंकाने वाली बात नहीं हुई कि अचानक से किसी को आ, पर हाँ ये जरूर है कि कुछ टिकट कटे हैं जो लग रहा था तो वो एडजस्टमेंट की राजनीति में काटे गए हैं, जैसे कि रतलाम की बात थी तो वो टिकट काटा गया है। तो ऐसे कुछ चेहरे हैं जिन्हें अचानक से मौका मिला, बाकी लगभग काफी बड़े जो चेहरे तस्वीर जो साफ आई है। जैसे विधायकों की बात की जाए सिटिंग एम एल ए की, तो ज्यादातर सिटिंग एम एल ए को बोल दिया गया था कि उनको टिकट मिलना है, आप तो अपने क्षेत्र में तैयारी रखो। तो congress की एक सोची समझी रणनीति थी। congress इस बार बहुत ही संतुलित तरीके से प्लान करके ही आगे बढ़ी है। और ये जरूर है कि congress में विरोध तो हर चुनाव में होता आया है और ये सामने भी आएगा, लेकिन देखा जाए तो प्रत्याशियों में जो खुशी है, इन्हें पहले से ये इशारा था कि उन्हें टिकट मिलना है और चुनाव मैदान में उतरना है।
हम्म
निश्चित तौर पर, और इसी का ये निष्कर्ष है कि अगर उम्मीदवार से पूछ रहे हैं कि आप जीतेंगे तो बहुत मुस्कुराते हुए कह रहे हैं कि हाँ हंड्रेड परसेंट जीतेंगे। शैलेंद्र, एक और प्रमुख बात बताइएगा, कई जगह ऐसी भी हैं जिस तरह से हम देख रहे थे आंदोलन हुए हैं या ये कहें कि शक्ति प्रदर्शन की कोशिश भी है, गुर्जर महाआंदोलन आ, ये भी आपने देखा है। दूसरी तरफ युवाओं के बीच भी कई बार विरोध के सुर हमने देखे हैं। आ, ये उन मुद्दों की मैं बात कर रही हूँ जो कि चुनाव से पहले उठाए गए। कितना प्रभाव इस बार चुनाव में पड़ने वाला है ये भी समझाइएगा, और क्या इसके मद्देनजर किसी पार्टी ने समीकरण बैठाने की कोशिश की है?
देखिए, जब भी चुनाव आता है तो उसके दो महीने तीन महीने पहले देखने में आता है कि अचानक से बहुत सारे आंदोलन शुरू होते हैं। हम देखा जाए तो अगर करणी सेना हो, गुर्जर आंदोलन हो और अलग अलग कर्मचारियों के आंदोलन हो, तो भाजपा सरकार ने इसको लेकर रणनीति के तहत काम किया था कि हम जितनी भी समाज थे, अलग अलग जातियां, उनके प्रमुख नेताओं को बाकायदा महापंचायत नाम देकर या अलग अलग जातिगत, जैसे कि संत रविदास स्मारक का निर्माण कर दी, करने की घोषणा कर दी। उसके अलावा यहाँ पर भोपाल में महाराणा प्रताप स्मारक, तो हर वर्ग जाति को साधने के लिए कोशिश की गई, कवायद की गई। वैसे ही अगर congress के वचन पत्र पर गौर करें तो वहां युवाओं पर जोर दिया गया, वहां पर भी वो वादे किए गए कि कोई समाज नाराज ना हो, जाति बड़ा फैक्टर होती है क्योंकि चुनाव में, और यह देखने में भी आ रहा है। congress ये भी बोल सकी कि हम एमपी में अगर आ, हमारी सरकार आएगी तो हम जातिगत आंकड़े भी सामने लाएंगे। तो कहीं ना कहीं समाजों का भी ध्यान रखा गया, इस तरह के आंदोलन का भी ध्यान रखा गया।
कर्मचारी एक बड़ा फैक्टर होते हैं, कर्मचारी सरकार को बनाने और गिराने में बहुत महत्वपूर्ण कड़ी होते हैं। तो कर्मचारियों को साधने के लिए भी दोनों ही पार्टियों ने वादे किए हैं, उस तरह के आंदोलनों को थामा है। अगर कर्मचारी यहाँ आंदोलन पर बैठते थे तो भाजपा के नेता भी जाकर मिले, समझाइश दी कि हम आपकी मांग मान लेंगे, कुछ मांगे मान ली गई। congress के नेता भी जाकर मिले, उन्होंने भी वादे किए कि हमारी सरकार आ गई तो आपको हंड्रेड परसेंट रोजगार और कर्मचारियों को भत्ते, सुविधाएं और बढ़ाएंगे। तो निश्चित इन आंदोलनों को साधने की कोशिश की जाती है और ये एक चुनाव की एक परंपरा है कि दोनों चुनाव के समय जब चुनाव होता है तो दूसरे दल है, समाज है, वो आगे आते हैं और इस तरह की बातों को आंदोलन से हवा देके अपनी मांगे मनवाते हैं। अब वैसे भी चुनाव का वो दौर है जब वादों का बड़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि फ्री की स्कीम हो, फ्री बीज हो, बड़ी चुनावी घोषणाएं हैं, इस सब में आप असर
हम्म हम्म।
अच्छा, जिस तरीके से आपने फ्री योजनाओं का जिक्र किया, फ्री वाले ऐलानों का जिक्र किया शैलेंद्र, एमपी में हमने देखा कि किस तरीके से फ्री चीजों को लेकर निशाना साधा गया बीजेपी की तरफ से जब वचन पत्र congress ने जारी किया।
देखेंगे कि एक
इसमें बहुत सी चीजों को लेकर ऐलान किया गया है, चाहे बिजली को लेकर हो या तमाम योजनाएं ऐसी भी हैं जिनको लेकर सीधे तौर पर बीजेपी हमलावर congress पर नजर आई। अच्छा, इसका कितना प्रभाव वोटर्स पर पड़ता है, वोटर्स का मूड क्या कहता है?
देखिए, हम वोटर्स के मूड की बात करें तो वर्ष दो हज़ार अठारह का चुनाव बड़ा साफ था। उस समय congress के एक वादे ने सरकार बना दी थी। congress ने, राहुल गांधी ने जब मंच से कहा था कि हम कर्ज माफी करेंगे और किसानों में उस पूरे माहौल की वजह से ही मध्य प्रदेश में congress ने दो हज़ार अठारह में सरकार बना ली थी। तो वो वादा भाजपा को भारी पड़ा था। भाजपा आखिरी समय तक उसको भाप नहीं पाई थी कि ये कर्ज माफी कितना बड़ा मुद्दा होगा। तो इस बार भाजपा ने वो गलती नहीं दोहरानी चाहिए और लगातार बहुत ही संतुलित तरीके से काम।